Hello brother and sister, how are you all? I hope you are well, happy and healthy. पहला सुख निरोगी काया। तो आज आइए फिर मैं आपके सामने एक पौधे के साथ हाजिर हुआ हूं। तो आप देख लीजिए और इसको पहचान लीजिए, अच्छी तरीके से पहचानिए। पहचानने में आप बिल्कुल इसका धोखा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर पेड़ पहचान नहीं पाते हैं तो फिर आपको दिक्कत होती है। तो इसलिए हम कहेंगे कि सबसे पहला काम है आपको पेड़ को पहचानना। अगर पेड़ को नहीं पहचानोगे तो फिर आपको इलाज करने में आपको बड़ी दिक्कत होती है। तो मैं ये बता रहा हूं कि ये जो पेड़ आपकी स्क्रीन के साथ सामने चल रहा है, तो इससे क्या-क्या फायदे हैं और कैस-, कौन से नुकसान हैं और इसके खाने का तरीका क्या है और इसका नाम क्या है, ये सारी मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। वीडियो के अंत तक बने रहें, जो कि पूर्णतः पूरी जानकारी आपको मिल सके। अगर आपके पेट में कीड़े हों और आपके पेट में कीड़े हैं, गुदा द्वार में काटते हैं, जिसको कहीं-कहीं पे चुनचुना भी कहते हैं, तो वो गुदा द्वार में काटते हैं, गुदा द्वार में खुजली होने लग जाती है और गुदा द्वार में कभी-कभी गांठें भी पड़ जाती हैं, जिसको कभी बवासीर भी बनने की संभावना हो जाती है। क्योंकि अगर आपके पेट में कीड़े हैं और गुदा द्वार में चुनचुने टाइप के काट रहे हैं, कीड़े काट रहे हैं, ऐसा महसूस होता रहता है, आपको महसूस होता रहता है कि हमारे गुदा द्वार के में कुछ ना कुछ है, तो आप तुरंत मीठा खाना बंद कर दें और उसमें गांठ बनती है तो गांठ को बिल्कुल ही, गांठ चाहे आपके किसी भी भाग में हो, शरीर के अंदर हो या बाहर हो, तो गांठ पूर्णतः खत्म हो जाएगी। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें। वीडियो ये समझ लीजिए कि आपके लिए है, तो आप इसको देखें। तो मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूं इस पेड़ का नाम क्या है। इस पेड़ का नाम है कचनार। कहीं कहीं पर इसको कराली भी कहते हैं, कहीं कंचना भी कहते हैं। तो इसका गुलाबी फूल होता है। आप पेड़ को अच्छी तरीके से पहचान लीजिए। और इसके बहुत बढ़िया गुण धर्म है। इसमें कई तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि विटामिन सी हो गया, कैल्शियम हो गया, आयरन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, फाइबर हो गया, प्रोटीन, मैग्नीशियम, विटामिन बी, ये बहुत तरह से भरपूर इसके अंदर तत्व होते हैं। तो इसलिए इसको आपको जो है इस्तेमाल करना है। अगर शरीर के अंदर कहीं भी आपके गांठ पड़ी होगी तो आपका जो है बिल्कुल गांठ को, क्योंकि ये कृमिरोधी होती है, कृमिरोधी होती है, इसके गुण कसैले होते हैं, कुष्ठरोधी होती है, रोगाणुरोधी होती है, तो इसलिए इसको, और ये एक बहुत ही प्रभावशाली आयुर्वेदिक औषधि है, जो कि बहुत प्रभावशाली औषधि है ये। तो आप इसका इस्तेमाल करें। अब आप कहेंगे कि इस्तेमाल को मैं ये आपको इस्तेमाल करने का तरीका बता रहा हूं कि आपको क्या करना है। इसका कचनार की छाल, इसकी कचनार के पेड़ की छाल, तो कचनार की छाल को आप एक जगह से न निकालें, उसको बदल बदल करके दूसरी दूसरी जगह से निकालते रहें कि कचनार का पेड़ खराब ना होने पाए, क्योंकि कचनार एक बहुत ही बढ़िया रामबाण औषधि है। तो आप इसकी छाल को ले आइए आधा किलो के आसपास और इसको सुखा करके कचनार की छाल को पाउडर के रूप में बना लीजिए और छाया में सुखाना है। शायद कोई भी जड़ी बूटी की छाल लाते हो, फूल पौधे लाते हो, कुछ भी लाते हो तो उसको छाया में सुखाना है, धूप में नहीं सुखाना है। तो आपको इसको सुखा लेना है, पाउडर बना लेना है और पाँच से दस ग्राम, पाँच से दस ग्राम आप पानी में ले सकते हैं, दूध के अंदर भी ले सकते हैं। और इसमें शहद, तो शहद और धागे वाली मिश्री को भी मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर किसी भाई बहन को शुगर है तो शुगर वाले शहद ना मिलाएं और इसमें मिश्री ना मिलाएं, क्योंकि मिश्री मिलाना शुगर वाले के लिए पूर्णतः वर्जित है। और दूसरा, इसका काढ़ा भी बना करके पी सकते हैं। तो आप इसकी छाल को आप जो है पंद्रह बीस ग्राम छाल लीजिए और काढ़ा बना लीजिए, उसमें शहद मिला लीजिए जब थोड़ा ठंडा हो जाए, और शहद मिलाने के बाद या मिश्री मिलाने के बाद इसका इस्तेमाल करना है। और वही बात है काढ़े में भी कि शुगर वाला इसमें कोई मीठी वाली चीज़ ना मिलाए। अगर कचनार का गूगल आपको बाजार में मिल जाता है, कचनार के टेबलेट भी आपको बाजार में मिल जाते हैं, तो आप कचनार के टेबलेट, गूगल, इन किसी चीज़ का भी इस्तेमाल करा कर लेना है। और कचनार के गूगल में और टेबलेट में कितना खाना है, कैसे खाना है, उसमें भी ये विधि लिखी रहती है। अगर ये समझ में ना आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में हमारे लिख सकते हैं, तो हम उसकी भी पूर्णतः आपको जानकारी तुरंत आपको देंगे। जैसे आप हमें कमेंट करेंगे, हम आपके कमेंट का तुरंत जवाब देते हैं, क्योंकि हम लोग आपका कमेंट देखते रहते हैं। जब भी आपका कमेंट कोई आता है हम उसको तुरंत जवाब देने की कोशिश करते हैं, तो आपको जवाब देंगे। और इसके बाद आपको ये नुकसान भी करता है, ऐसा नहीं है कि आप सोचे कि फायदा ही फायदा करता है, ये नुकसान भी कर सकता है। नुकसान ऐसा करेगा, आप अपने स्वास्थ्य के बारे में, आपका शरीर कितना हजम कर सकता है, कितना हजम नहीं कर सकता है, आप हम ये आपको बता दिए कि पाँच से दस ग्राम, अगर ज़्यादा दुबला पतला कमज़ोर आदमी है तो उसको पाँच ग्राम ही इस्तेमाल करना। वो फिर हमने कह दिया पाँच से दस ग्राम, तो भाई बहन दस ग्राम नहीं इस्तेमाल करना, फिर आप कम कर लीजिए। ये आपको अपनी सूझबूझ से इसका इस्तेमाल करना है कि हमें पाँच ग्राम लेना है या दस ग्राम लेना है, तो आप अपनी सूझबूझ का भी इस्तेमाल करिएगा। अगर ज़्यादा आपके हो जाएगा तो आपका पेट दर्द हो सकता है, आपको उल्टी हो सकती है, आपको नींद आने लग सकती है। तो इस प्रकार से इसके गुण होते हैं। आपको मिचली आने लग जाती है, जिसको उल्टी उल्टी कहते हैं, तो आपको उल्टी की संभावना, उल्टी आने का दिल करेगा। तो इस तरीके से आपको इसको सीमित खाना है, जितना बताया जाता है थोड़ा खाइए। जब एक बार में हजम हो जाता है, क्योंकि कभी-कभी कोई चीज आदमी को नुकसान कर जाता है, किसी भाई बहन को नुकसान कर जाता है, तो इसको आपको जो है थोड़ा लीजिए, थोड़ा लीजिए और ये बहुत बढ़िया है। तो आप जो है ये कचनार, ध्यान रखिए कचनार, और इसके पत्ते की पहचान होती है, बीच में कटिंग होती है। आप देख पा रहे हैं पत्ता किस प्रकार से इसकी कटिंग है, आप पहचान लीजिए। इसका फूल गुलाबी होता है, इसका फूल गुलाबी होता है, तो आप पेड़ को पहचान लें और इसको इस्तेमाल करें। हाँ, ये है कि आपको परहेज इसमें जरूर करना है, बासी भोजन नहीं करना है, बाजार का तेल मसाले वाली चीजों का बचाव करना है, ज्यादा तेल मसाले वाली चीजों का सेवन नहीं करना है। आप ताजे फल खाइए, ताजी सब्जियां खाइए, पत्तेदार सब्जियां खाइए, चौलाइया है, पालक है, चने का साग है, आपको सरसों का साग है, इस प्रकार से विटामिन वाले, जिसमें बहुत ज़्यादा विटामिन होती है, मिनरल्स होते हैं, आयरन होते हैं, उन सागों का इस्तेमाल करना है। और आपको वादी वाली चीज़ें, भटा है, चावल है, अरबी है, भिंडी है, इस तरीके की चीज़ों का सेवन नहीं करना है जो आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हो। तो अगर हमारी ये वीडियो आपको जानकारी अच्छी लगी हो और इसमें कोई भी आपको समझ में बात ना आए तो हमें जरूर कमेंट करें और इसका सेवन करें, फिर देखें कि आपको ये कैसा स्वास्थ्य लाभ देता है। ये रामबाण औषधि है, बहुत बढ़िया औषधि है, तो इसको जरूर प्रयोग करें। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए जड़ी बूटी की हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर नए भाई बहन हैं, और बेल आइकन ऑन कर ले, जिससे कि हर आने वाली जड़ी बूटी आपको सबसे पहले देखने के लिए मिलेगी। सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। और कमेंट।